जय Hind friends, welcome to my official YouTube channel study material a to z. Army canteen group C recruitment 2022। दोस्तों बड़ी अपडेट आप सभी के लिए, नई वैकेंसी का notification आप सभी के लिए जारी कर दिया है और इसके Offline Form आपके कब से अप्लाई स्टार्ट होंगे, ऑल इंडिया के कैंडिडेट भाग ले पाएंगे, कंप्लीट डिटेल्स आपको वीडियो में दी जाएगी। दोस्तों आपकी ये जो भर्ती रहने वाली है ये आपकी ऑफलाइन भर्ती रहने वाली है। इसकी सिलेक्शन प्रोसेस क्या होगी और कौन कैंडिडेट इस भर्ती के लिए एलिजिबल होगा, पूरी जानकारी इस वीडियो में आपको मिलने वाली है। दोस्तों कोई भी भर्ती होती है या फिर कोई भी अपडेट होती है सबसे पहले आपको चैनल पे मिल जाती है, तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करके रख लीजिएगा आने वाली सभी भर्तियों की अपडेट के लिए। दोस्तों ये हमारा टेलीग्राम चैनल जहां पे आपको Offline Form भी जो है प्रोवाइड करवा दिया जाएगा या दोस्तों आपको वेबसाइट पे भी उपलब्ध करवा दिया जाएगा, तो दोनों में से किसी एक में आपको ज़रूर अपडेट कर दिया जाएगा। वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मैंने टेलीग्राम का लिंक प्रोवाइड करवा दिया है, तो टेलीग्राम पे आके ज़रूर जुड़ जाइएगा। और दोस्तों यहाँ पे आपके लिए डाउट ग्रुप भी बन चुका है, तो आप डाउट ग्रुप को भी ज्वाइन कर लीजिएगा। और काफ़ी ज़्यादा कैंडिडेट इसी sir WhatsApp group WhatsApp group के लिए कर रहे थे, तो यहाँ पे जाइए, इस पे देखिए थोड़ा सा अभी आगे जुड़ोगे तो जुड़ जाओगे। यहाँ पे जाइए, यहाँ पे क्लिक कीजिएगा। यहाँ पे क्लिक करने के बाद वेबसाइट पे जाओगे, वेबसाइट के नीचे ही नीचे चलना, एक बार मैं दिखाता हूँ आपको। यहाँ पे जाने के बाद आप नीचे स्क्रॉल करोगे तो जितने भी लिंक आपको जितने भी आपको चाहिए सभी मैंने यहाँ पे डाल दिए। देखिए तो आपको जो भी यहाँ पे व्हाट्सअप ग्रुप है वो भी मैंने बना दिए हैं, Instagram है, टेलीग्राम है, जो भी आप ज्वाइन करना चाहें तो कर लीजिएगा। सो गाइज आपके लिए रिक्रूटमेंट निकाली जा रही है, रिक्रूटमेंट ESM कैंडिडेट। तो ESM का नाम लेते ही भागिए मत, आपके लिए भी भर्ती है, तो आपको मैं बताऊंगा पूरी तरह से कंप्लीट। केवल ESM वाले कैंडिडेट नहीं है, आप ये मत समझिए कि केवल ESM के लिए है। आपको बता देते हैं जो यहाँ पे सिविलिंग कैंडिडेट है उनके लिए भी रिक्रूटमेंट है, तो आपको कंप्लीट डिटेल के लिए वीडियो कंप्लीट देखना है। Accountant clerk, sales person various ESM canteen located Hisar दोस्तों और जालंधर, और उसके द्वारा आपके बाद में यहाँ पे आपका Rohtak, Bhiwani. तो दोस्तों ये जो रिक्रूटमेंट थी आपको पहले भी देखने को मिली थी, आपको मैंने बताया था Bhiwani है, Badhra है और इसमें दादरी है, ये सारी चीज़ें यहाँ पे आपको दी गई है, आप अच्छे से इनको पढ़ सकते हैं। इसमें आपकी क्लर्क की भी पोस्ट है, Sales Person की है। यहाँ पे दोस्तों एक जो है आपका क्वेरीज रहेगा कि सर क्या सभी कैंडिडेट, तो दोस्तों सबसे पहले Director और Manager, इसके लिए आपकी दोस्तों पोस्ट बड़ी है और इसके लिए केवल ग्रेजुएट कैंडिडेट ही अप्लाई कर पाएंगे। साथ में यहाँ पे एक्सपीरियंस कैंटीन का यहाँ पे मांगा गया है और विद आपको यहाँ पे दो पासपोर्ट साइज फ़ोटो वगैरह ये सारी चीज़ें मैं आपको ये notification आपको टेलीग्राम पे फॉरवर्ड कर दूंगा, तो या फिर आपको वेबसाइट पे, तो दोनों तरह से आपको टेलीग्राम पे जाके जुड़ जाइएगा, अपडेट टेलीग्राम पे ही कर दूंगा। तो आपको जो notification है उसको अच्छे से आपको डॉक्यूमेंट क्या क्या लगाने हैं, एज आपकी यहाँ पे ये एक्स सर्विसमैन कैंडिडेट के लिए भी है और बिना एक्स सर्विसमैन कैंडिडेट है उनके लिए भी है। सो गाइज नेक्स्ट यहाँ पे है असिस्टेंट, Asst Manager की पोस्ट और इसमें यहाँ पे वही है आपका जो कि रिटेलर पूरी तरह से मांगा गया है और आप जो यहाँ पर भी पूरी डिटेल जो है वो आपको देनी पड़ेगी। तो इसलिए यहाँ पे शायद आप में से कैंडिडेट नहीं होंगे, लेकिन जो कैंडिडेट हैं तो आप अप्लाई ज़रूर कीजिएगा। दोस्तों ये देखिए हेड क्लर्क है और ये क्लर्क की जो पोस्ट होती है ना वो बड़ी ही ज़बरदस्त पोस्ट होती है। तो आप क्लर्क के पीछे जो काफ़ी सारी कैंडिडेट को अच्छी लगती है और यहाँ पे ग्रेजुएट कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। और यहाँ पे दोस्तों जो है एज भी आपकी बहुत ज़्यादा एज देखने को मिलती है इसके अंदर इक्यावन साल, लेकिन कैंडिडेट के जो बहुत ज़्यादा क्वेश्चन भी रहते हैं। अकाउंटेंट कलवर क्लर्क है, इसमें भी आपका यहाँ पे ग्रेजुएट कैंडिडेट अप्लाई कर पाएंगे और इसमें यहाँ पे परसेंटेज की भी वेटेज रखी है कि आपके पचास परसेंट यहाँ पे होने ही चाहिएगा। और ये भी आपको यहाँ पे दोस्तों टाइपिंग वगैरह भी अकाउंटेंट में यहाँ पे मांगी गई है, तो इस चीज़ को भी आपको ध्यान में रखना है। तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं अकाउंटेंट क्लर्क के बाद Sales Person की है, मिनिमम बारहवीं पास है, तो यहाँ पे आपको मौका मिल जाता है काफ़ी ज़्यादा कैंडिडेट को। और अकाउंटेंट क्लर्क की आप देख सकते हैं डिटेल को, आप देखिए यहाँ पे पूरी तरह से दे रखा है सारी चीज़ें और आपको पूरी तरह से बताऊंगा कंप्लीट डिटेल, तो वीडियो पूरा देखते रहिएगा। सो गाइज यहाँ पे the application, यहाँ पे आपको application सेंड करना है। देखिएगा पाँच सौ तैंतीस S C B N ये जो आपको पिन कोड दिया गया है और यहाँ पे तेईस मार्च से पहले पहले आपको application भेजना होगा और पच्चीस रुपये का डाक टिकट भी आपको लगाना होगा। भर्ती आपको ESM दे रखा है, लेकिन दोस्तों आपको बता देते हैं कि इससे पहले भी मैंने कैंडिडेट को सजेस्ट किया था और उनके एडमिट कार्ड भी आ रहे हैं, लगातार एडमिट कार्ड आ रहे हैं सभी कैंडिडेट के। भर्ती एक्स सर्विसमैन की थी, लेकिन होता क्या है कि इतने ज़्यादा कैंडिडेट यहाँ पे नहीं मिलते हैं और इस कारण से ऐसा होता है। और रही बात ऐसे भी कि दोस्तों प्रायोरिटी पहले एक्स सर्विसमैन को ही दी जाएगी, लेकिन बाद में आपको यहाँ पे देखिए सिविलिंग कैंडिडेट को भी प्रायोरिटी दी जाएगी, यानी जो Fresher कैंडिडेट हैं उनको भी मौका दिया जाएगा। तो दोस्तों चूकना मत, अगर आपकी एज का भी यहाँ पे कोई झंझट नहीं है और रिक्रूटमेंट तो भाई टॉप की रिक्रूटमेंट है, चाहे वो क्लर्क की ले लो चाहे अकाउंटेंट क्लर्क की ले लो, सभी ज़बरदस्त वैकेंसी हैं। तो और एक चीज़ और बता देते हैं कि यहाँ पे वैकेंसी का जो हो कभी भी ये जो हो पहले खुलासा नहीं करते हैं कि कितनी वैकेंसी आपकी इनवाइट की गई हैं। तो वैकेंसी के बारे में ऐसा कुछ भी बताया नहीं गया है। तो वैकेंसी डिटेल जो दोस्तों आपको वहाँ पे जब एडमिट कार्ड वगैरह सभी चीज़ें होगी तभी आपको पता चलेगा। बट दोस्तों इतना कह देता हूँ कि एडमिट कार्ड तो आ ही जाते हैं। एडमिट कार्ड आ रहे हैं कैंडिडेट के। अभी जो पिछली बार जो ई सी एच एस की उसके बारे में मैंने भी बताया था और आप जो जुड़े हुए होंगे तो आपको पता होगा और कुछ कैंडिडेट ने अप्लाई भी किया था। तो दोस्तों इसी चीज़ का बेनिफिट हो जाता है। सो गाइज उम्मीद करते हैं कि आपको वीडियो कंप्लीटली जो भी डिटेल थी मैंने आपको बता दी है और सभी कैंडिडेट के लिए जो भी भर्ती थी वो भी बता दी है। सो ऑल इंडिया के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ और वीडियो अच्छी लगी है तो शेयर कीजिएगा और चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा भाई। जय हिंद।